नमस्कार दोस्तों, utkarsh की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। दोस्तों, Lab assistant के Model Paper 8 में आज हम राजस्थान का भूगोल का जो पेपर है इसको हम विस्तृत रूप से व्याख्या करेंगे। क्वेश्चन नंबर 126, निम्न में से कौन सा जिला मध्य प्रदेश की सीमा पर स्थित नहीं है? ऐसा कौन सा जिला है जो मध्य प्रदेश के साथ में सीमा नहीं लगाता है? देखिएगा, कोटा, बारां, भरतपुर और चित्तौड़गढ़। दोस्तों इसमें से जो कोटा जिला है, जो बारां जिला है, इसके अलावा जो चित्तौड़गढ़ जिला है, ये जो सीमा लगाते हैं ये मध्य प्रदेश के साथ में सीमा लगाते हैं। लेकिन जो भरतपुर है ये भरतपुर मध्य प्रदेश के साथ में सीमा नहीं लगाता। भरतपुर जिस राज्य के साथ में सीमा लगाता है उस राज्य का नाम है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की जो सीमा लगती है वो भरतपुर और भरतपुर के अलावा एक जिला और है जिसका नाम है धौलपुर। अलवर और देखिएगा भरतपुर और धौलपुर, इन दोनों की जो सीमा लगती है वो उत्तर प्रदेश के साथ में यानी यूपी के साथ में सीमा लगती है। अगला, अरावली पर्वत तथा दक्षिणी पूर्वी पठारी भाग जिसे हाड़ौती का पठार कहते हैं, किसका अवशेष माना जाता है? देखिएगा, अरावली पर्वत और दक्षिणी पूर्वी भाग जिस प्रदेश के भाग माने जाते हैं उसका नाम है गोंडवाना लैंड। दोस्तों इस प्रकार का देखिएगा, राजस्थान ऐसा कहा जाता है कि इस प्रकार के दो, एक का नाम है अंगारा लैंड और दूसरे का नाम है गोंडवाना लैंड। इनके मध्य जो एक सागर था उस सागर का नाम क्या था? टेथिस या टेथिस सागर या टेथिस महासागर कहते हैं, जिसमें से जो अरावली पर्वतमाला है और इसके अलावा जो हाड़ौती का पठार है, ये जिस श्रेणी में आते हैं उसका नाम है गोंडवाना लैंड का पठार, गोंडवाना लैंड। और जो टेथिस सागर है इसके अंदर राजस्थान का जो रेतीला भूभाग है, मरुस्थल है, उसमें उसको सम्मिलित किया जाता है। पवनों की दिशा के समानांतर बनने वाले स्तूप को क्या कहते हैं? दोस्तों पवनों के समानांतर जो स्तूप बनते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? अनुदैर्ध्य कहा जाता है। इसके अलावा दोस्तों जो अनुप्रस्थ होते हैं, ये अनुप्रस्थ होते ही क्या है? जो अनुप्रस्थ होते हैं ये होते ही क्या है? तो देखिएगा, पवनों की दिशा लंबवत होने पर या पवनों के, पवनों की दिशा के लंबवत होने पर जो स्तूप बनते हैं उन्हें अनुप्रस्थ कहा जाता है। यानी जो अनुप्रस्थ की परिभाषा होगी वो अनुप्रस्थ की परिभाषा ये होगी कि पवनों की दिशा के पवनों की दिशा के लंबवत लंबवत बनने वाले जो स्तूप होते हैं, लंबवत बनने वाले जो स्तूप होते हैं, उन स्तूपों को क्या कहा जाता है? लंबवत बनने वाले जो स्तूप होते हैं दोस्तों, इन स्तूपों को क्या कहा जाता है? ये जो स्तूप होते हैं अनुदैर्ध्य का कहा जाता है इन्हें। इसके अलावा जो अनु अनुप्रस्थ कहा जाता है, जो अनुदैर्ध्य होते हैं, ये अनुदैर्ध्य क्या होते हैं? पवनों की दिशा के समानांतर, देखिएगा लंबवत होने पर अनुप्रस्थ और समानांतर होने पर, समानांतरण होने पर जो बनते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? समानांतर होने पर जो बनते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? अनुदैर्ध्य कहा जाता है। इसके अलावा जो इर्ग होते हैं, जो रेगिस्तान रेगिस रेगिस रेगिस्तान मरुस्थल होता है, या फिर इसे हम जो रेतीला मरुस्थल कहते हैं, जो रेतीला मरुस्थल होता है उसको हम क्या कहते हैं? इर्ग कहते हैं। रेतीला जो मरुस्थल होता है उसे क्या कहते हैं? इर्ग कहते हैं। और जो सर्ग नाम का कोई नहीं होता। इसमें पूछा समानांतर बनने वाले जो स्तूप कहलाते हैं उन्हें अनुदैर्ध्य कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 129, राजस्थान के किस प्राकृतिक भूभाग में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व है? तो देखिएगा जनसंख्या सर्वाधिक घनत्व पूछा है तो पूर्वी मैदान में। पूर्वी मैदान में जो जिले आते हैं उनमें से एक जिला है जयपुर। जो जयपुर का जो जनसंख्या घनत्व है दोस्तों वो है पांच सौ पंचानवे। इसके अलावा एक जिला भरतपुर, भरतपुर का जो जनसंख्या घनत्व है वो जनसंख्या घनत्व 503। इसके अलावा दौसा, दौसा का जो जनसंख्या घनत्व है वो है 476। अलवर, ये पूर्व भाग में आते हैं अलवर, अलवर का जनसंख्या जो घनत्व है वो 438। इसके अलावा धौलपुर, धौलपुर का जो जनसंख्या घनत्व है वो तीन सौ अंठानवे। तो यहाँ जो राजस्थान के जो सर्वाधिक पूर्वी जिले वाले भाग है यहाँ पर सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व देखने को मिलता है। अगला मरु त्रिकोण पर्यटन परिपथ में सम्मिलित जो जिले हैं वो जिले कौन से हैं? तो देखिएगा आरंभ में दोस्तों तीन जिले थे, बाद में एक जिला और बढ़ा दिया गया है। तो इसमें वर्तमान में जो मरु त्रिकोण में सम्मिलित जो जिले हैं वो चार जिले हैं मरु त्रिकोण में। देखिएगा मरु त्रिकोण में चार जिले सम्मिलित है दोस्तों। इन चार जिलों में देखिएगा एक जिला है जिसका नाम है जैसलमेर। इसके अलावा एक जिला है जिसका नाम है दोस्तों बीकानेर, बीकानेर, और एक जिला है जिसका नाम है जोधपुर, जोधपुर, और एक जिला है जिसका नाम क्या है? बाड़मेर। ये जो चार जिले हैं इनको किसके रूप में विकसित किया गया? मरु त्रिकोण के रूप में विकसित किया गया है। राजस्थान में पर्यटन मंत्रालय की नई टैगलाइन क्या है? देखिएगा राजस्थान में पर्यटन मंत्रालय की जो नई टैगलाइन है वो क्या है?
नई टैगलाइन जो है वो क्या है? पधारो मारे देश, पधारो मारे देश। इससे पहले जो थी, इससे पहले दोस्तों क्या जाने क्या जाने या जाने क्या दिख जाए ये थी, और उसके स्थान पर वर्तमान में नवीन क्या कर दिया दोस्तों? पधारो मारे देश। बाड़मेर के उत्तराई और कवास क्षेत्र किस खनिज के लिए जाने जाते हैं? बाड़मेर का जो उत्तरलाई है और जो कवास क्षेत्र है वो जिस खनिज के लिए जाने जाते हैं उस खनिज का नाम है जिप्सम। यानी यहाँ पर जिप्सम के भंडार मिले हैं। जिप्सम के जो राजस्थान में नवीनतम भंडार मिले हैं वो बाड़मेर के उनमें से दो क्षेत्र, दो जिले हैं, दो क्षेत्र है। एक का नाम है उत्तरलाई और दूसरे का जो नाम है वो क्या है? कवास। अगला नेक्स्ट प्रश्न, आंधी क्या है? दोस्तों आंधी क्या है? जो आंधी होती है, देखिएगा बाड़मेर जिले का एक गांव नहीं है, तेल के कुएं का नाम यह भी नहीं है, जयपुर का सबसे बड़ा, देखिएगा जयपुर का जो सबसे बड़ा है खनन क्षेत्र उसका नाम, और इसके अलावा उपयुक्त में से कोई नहीं। दोस्तों जो आंधी है वो जयपुर का जो सबसे बड़ा खनन क्षेत्र है उसका नाम आंधी है। आंधी देखिएगा एक मरुस्थलीय क्षेत्र में जो हवा चलती है उस हवा को भी आंधी कहते हैं। इसके अलावा जयपुर क्षेत्र का एक मार्बल खनन क्षेत्र है, मार्बल खनन क्षेत्र है जो भैंसलाना के निकट है। किसके निकट है? भैंसलाना के निकट है। और भैंसलाना कहां पर है? जयपुर में है। यहां पर जो संगमरमर निकलता है दोस्तों, ये काला संगमरमर निकलता है। भैंसलाना जो क्षेत्र है ये भैंसलाना क्षेत्र काले संगमरमर के लिए प्रसिद्ध है। और यहाँ का जो ये क्षेत्र है इस क्षेत्र को क्या कहा जाता है? आंधी कहा जाता है। न्यूनतम अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस किस जिले की है? न्यूनतम जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, देखिएगा अंतर्राष्ट्रीय सीमा राजस्थान की कहां से लेकर कहां तक है? अंतर्राष्ट्रीय सीमा राजस्थान की दोस्तों जो आरंभ होती है वो हिंदमल कोट से होती है, और जो हिंदमल कोट स्थान है ये स्थान श्री गंगानगर जिले में है। गंगानगर जिले के हिंदमल कोट से लेकर बाड़मेर जिले का एक क्षेत्र है जिसका नाम है शाहगढ़, शाहगढ़। और ये जो शाहगढ़ है ये शाहगढ़ स्थान किस जिले का? बाड़मेर जिले का है। यहां से लेकर यहां तक जो पाकिस्तान के साथ में भारत, देखिएगा जो पाकिस्तान के साथ में भारत की नहीं बल्कि पाकिस्तान के साथ में जो राजस्थान की जो सीमा लगती है वो 1070 किलोमीटर सीमा लगती है। इसे अंतर्राष्ट्रीय सीमा कहा जाता है। ये जिस किन किन जिलों की लगती है, इनमें से जो प्रमुख रूप से जिले हैं जिनमें सबसे उत्तर में आता है गंगानगर, सबसे दक्षिण में जो आता है वो आता है बाड़मेर, इसके अलावा जैसलमेर और इसके अलावा जो है वो है बीकानेर। लेकिन इसमें पूछा कि किस जिले की न्यूनतम सीमा लगती है। दोस्तों इनमें से जो न्यूनतम सीमा लगती है वो बीकानेर की लगती है। न्यूनतम जो सीमा लगती है वो किसकी लगती है? बीकानेर की। बीकानेर की एक सौ अड़सठ किलोमीटर लगती है। इसके अलावा जो बाड़मेर की लगती है वो दो सौ अट्ठाईस किलोमीटर लगती है। श्री गंगानगर की जो लगती है वो दो सौ दस किलोमीटर लगती है। गंगानगर की जो लगती है वो दो सौ दस किलोमीटर लगती है। और जो जैसलमेर की लगती है वो चार सौ चौसठ किलोमीटर लगती है, चार सौ चौसठ किलोमीटर। तो सबसे कम किसकी लगती है दोस्तों? बीकानेर की लगती है, एक सौ अड़सठ किलोमीटर। निम्न में से किस खनिज को मिनरल सिल्क कहा जाता है? राजस्थान का ऐसा कौन सा खनिज है जिसे मिनरल सिल्क कहा जाता है? दोस्तों जो एस्बेस्टोस है इसको मिनरल सिल्क कहा जाता है। देखिएगा ये एक रेशेदार, जो दोस्तों एस्बेस्टोस एक खनिज है, इस खनिज को क्या कहा जाता है? मिनरल सिल्क कहा जाता है। ये जो खनिज है दोस्तों, ये खनिज एक रेशेदार सिलिकट खनिज है, सिलिकेट खनिज है। इसे रॉक वुल भी कहा जाता है। इस खनिज को रॉक वुल भी कहा जाता है और इस खनिज को मिनरल सिल्क कहा जाता है। देश में जो राजस्थान में इसका भंडार है, राजस्थान में दोस्तों इसके जो भंडार है पूरे भारत की दृष्टि से, भारत का जो इकसठ प्रतिशत इसके जो भंडार है वो भंडार राजस्थान में है। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? जो दोस्तों त्रिकुट पहाड़ी जो है वो त्रिकुट पहाड़ी जैसलमेर में है। जैसलमेर का जो सोनार दुर्ग है ये सोनार दुर्ग इसी पहाड़ी पर है, इसका मतलब ये बिल्कुल सम्मिलित है। आडा वाला जो पर्वत है वो बूंदी में है। मालखेत की पहाड़ियां हैं वो सीकर में है। सीकर में इसके अलावा हर्ष की पहाड़ियां भी है, हर्ष की पहाड़ियां भी सीकर में। जो बीजासन की पहाड़ियां हैं दोस्तों, ये बीजासन की पहाड़ियां उदयपुर जिले में नहीं है, इसका मतलब ये जो सम्मिलित है ये सम्मिलित नहीं है। बीजासन की जो पहाड़ियां हैं दोस्तों ये बूंदी जिले में है। बीजासन की जो पहाड़ियां हैं ये पहाड़ियां कहाँ पर है? बूंदी जिले में। यहीं पर स्थानीय भाषा में इन्हें इंद्रगढ़ भी कहा जाता है और इंद्रगढ़ माता का जो मंदिर है वो इन्हीं पहाड़ियों पर है। इसी माता को बीजासन माता भी कहा जाता है, इसलिए बीजासन माता, बीजासन माता का जो मंदिर है वो यहीं पर है। यदि आपसे बीजासन की पहाड़ियां पूछे दोस्तों तो बूंदी में। बीजासन आपको यदि पहाड़ पूछे, बीजापुर बीजासन नाम की यदि चोटी पूछे तो याद रखिएगा वो भीलवाड़ा में है। अगला देखिएगा, चंदन नलकूप, किस जिसे थार का गढ़ा कहा जाता है, ये कहां पर है? दोस्तों जो चंदन नलकूप है ये जैसलमेर जिले में है। जैसलमेर जिले में एक चंदन नलकूप है जिसे क्या कहा जाता है? धार का या थार का गढ़ा कहा जाता है। ये अपने अथाह जल के लिए जाना जाता है। यहाँ पर यानी देखिएगा चंदन, यहाँ पर जो जल है वो अथाह जल है, अथाह जल प्रवाह के लिए, अथे अथाह जल प्रवाह के लिए इसे क्या कहा जाता है? चंदन नलकूप कहा जाता है। अरावली पर्वत का सर्वाधिक महत्व किस कारण है? अरावली पर्वतमाला का जो सर्वाधिक महत्व है दोस्तों, उत्तर पूर्व में फैले विशाल थार के मरुस्थल को दक्षिण पूर्व की ओर बढ़ने से रोकता है। यानी देखिएगा अरावली का जो राजस्थान में विस्तार है वो इस प्रकार से है। यहाँ पर जो प्रदेश है उसका नाम है रेतीला मरुस्थल, रेतीला मरुस्थल। इस रेतीले मरुस्थल को जो ये अरावली पर्वत श्रेणी है ये इसे पूर्वी भाग में नहीं आने देती है। इसका विस्तार कहाँ से नहीं होने देती है? दक्षिण में नहीं देने होने देती है, क्योंकि इसकी जो आकृति है वो इस प्रकार से है। दूसरा, वर्षा में सहायता करना। दोस्तों वर्षा में गिरावट करती है, सहायता नहीं करती है। उपयोगी वनस्पतियां प्रदान करना यह भी नहीं है। राजस्थान को दो भागों में बांटती है, बांटती जरूर है लेकिन सर्वाधिक महत्व नहीं है। तो जो सर्वाधिक महत्व है वो नंबर एक है, यानी मरुस्थल को पूर्वी और दक्षिणी भाग में मरुस्थल का जो मरुस्थलीकरण होने से जो रोकती है वो अरावली पर्वतमाला रोकती है। अरावली पर्वतमाला का सर्वाधिक और न्यूनतम विस्तार किस जिले में? दोस्तों अरावली पर्वतमाला का जो सर्वाधिक विस्तार है वो सर्वाधिक विस्तार उदयपुर जिले में है, और जो न्यूनतम विस्तार है अरावली पर्वतमाला का वो अरावली पर्वतमाला का न्यूनतम विस्तार किस जिले में है? अजमेर जिले में है। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों नंबर चार, यानी सर्वाधिक अरावली किस जिले में? उदयपुर में फैली हुई है, जबकि न्यूनतम अजमेर जिले में फैली हुई है। और अरावली के यदि आपसे पूछ ले कितने जिलों में फैली हुई है तो दोस्तों ये नौ जिलों में फैली हुई है अरावली। कांठल प्रदेश का संबंध किस नदी से है? दोस्तों राजस्थान में एक नदी है, इस प्रकार की एक नदी आती है माही नदी, उल्टे यू आकार में बहती है, और जो करक रेखा है इस नदी को करक रेखा दो भागों में विभाजित करती है, यानी करक रेखा को दो भागों में बांटती है। एमपी से आती है विंध्याचल की पहाड़ियां महेंद्र झील से निकलती है और ये खंबात की खाड़ी में चली जाती है। जो खंबात की खाड़ी है ये खंबात की खाड़ी दोस्तों गुजरात में है। इस नदी को यानी जो ये माही नदी है, इस माही नदी को दोस्तों माही नदी, माही नदी प्रतापगढ़ के जिस क्षेत्र में बहती है, प्रतापगढ़ जिले के जिस क्षेत्र में बहती है उस क्षेत्र को कांठल कहा जाता है। जो कांठल की गंगा है वो कांठल की गंगा माही नदी को ही कहा जाता है। इस माही नदी को आदिवासियों की गंगा कहा जाता है, जो राजस्थान के तीन जिलों में बहती है, प्रतापगढ़ के कुछ भाग में बहती है, इसके अलावा डूंगरपुर और बांसवाड़ा।
तो इसका सही आंसर क्या होगा? नंबर दो। जैसलमेर की बुझ झील का निर्माण या बुझ में कौन सी झील गिरती है, कौन सी नदी गिरती है? दोस्तों जैसलमेर का गांव है जिसका नाम है कोठियारी गांव। इस कोठियारी गांव से एक नदी का उद्गम होता है और इस नदी, ये जो उद्गम होता है, ये नदी जाकर अपना पानी जिस खाड़ी में गिराती है उस खाड़ी का नाम है मीठी खाड़ी, यानी अपना जल कहाँ ले जाती है? मीठी खाड़ी में। इस नदी की जो लंबाई है वो सत्रह किलोमीटर लंबाई है और आंतरिक या अंत्य अपवाह दृष्टि से ये राजस्थान की सबसे छोटी नदी है। ये नदी जिस झील का निर्माण करती है उस झील का नाम है बुझ झील। जो बुझ झील है, ये बुझ झील दोस्तों कहाँ पर है? जैसलमेर में। और जो कोठियारी गांव है, ये कोठियारी गांव भी कहाँ पर है? जैसलमेर में। यानी ये नदी केवल जैसलमेर में बहती है और मीठी खाड़ी जो है ये भी कहाँ पर है? जैसलमेर में। तो किस, कौन सी नदी है दोस्तों? तो देखिएगा इस नदी को, ये जो नदी है इस नदी का नाम है काक नदी। इस नदी का नाम है काकने नदी या काकने नदी भी कहते हैं। और स्थानीय भाषा में इसी नदी को क्या कहा जाता है? मसूरदी नदी कहा जाता है। इसका सही आंसर क्या होगा? नंबर एक। आदिवासियों का कुंभ कहा जाने वाला बेणेश्वर धाम स्थान किन तीन नदियों के संगम पर आ, संगम या किन तीन नदियों का संगम होता है? तो दोस्तों एक नदी है जिसका नाम है माही नदी। प्रतापगढ़ की भंवर माता की पहाड़ियों से जो नदी आती है उसका नाम है जाखम नदी। और इसके अलावा एक नदी और आती है सोम नदी बिछामेड़ा की पहाड़ियों से, और मध्य प्रदेश से एक नदी आती है माही नदी। इन तीन नदियों का जो संगम होता है उस संगम को त्रिवेणी संगम कहा जाता है। और ये जो त्रिवेणी संगम होता है, इस त्रिवेणी संगम जिस गांव में ये संगम त्रिवेणी संगम होता है उस गांव का नाम है नवा टापरा गांव। और ये नवा टापरा जो गांव है, ये नवा टापरा गांव कहां पर है? डूंगरपुर में। जहां तीन नदियों का संगम होता है वहां हमेशा भगवान शिव का मंदिर होता है। और जो भगवान शिव का मंदिर होता है उसके पीछे ईश्वर शब्द होता है। यहाँ पर जो मंदिर है उस मंदिर का नाम है बेणेश्वर मंदिर, और इसी बेणेश्वर मंदिर को बेणेश्वर धाम भी कहा जाता है। इसमें जो मेला लगता है उस मेले को आदिवासियों का कुंभ कहा जाता है। इस धाम को आदिवासियों का कुंभ कहते हैं, या यहाँ पर जो मेला लगता है माघ पूर्णिमा को उसे आदिवासियों का कुंभ कहा जाता है। तो यहाँ जिन तीन नदियों का संगम होता है उसमें से सोम, माही और जाखम ये तीन नदियां हैं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? नंबर चार। अगला देखिएगा, सेवण घास का वनस्पतिक नाम है। दोस्तों जो सेवण घास है, इस सेवण घास का जो वनस्पतिक नाम है वो वनस्पतिक नाम क्या है? आपसे दोस्तों सेवण घास का वनस्पतिक नाम पूछा गया है।
तो दोस्तों लुइसकुम सेडिकुस ये किस का वनस्पतिक नाम है? सेवण घास का वनस्पतिक नाम है। देखिएगा प्रोसेसिप सेनेरेरिया ये किसका वैज्ञानिक नाम है? खेजड़ी का वैज्ञानिक नाम है। जो टीका में का अंडुलेटा नाम है, वैज्ञानिक नाम है दोस्तों, ये रोइडा का वैज्ञानिक नाम है, रोइडा का। और अजारिका इंडिका, अजारिका इंडिका ये किसी का वैज्ञानिक नाम नहीं है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? नंबर दो। नरमा के नाम से किस फसल को जाना जाता है? दोस्तों राजस्थान की ऐसी कौन सी फसल है जिसे नरमा कहा जाता है? तो दोस्तों जो राजस्थान में एक फसल होती है जिसका नाम है कपास, इस कपास को नरमा भी कहा जाता है क्योंकि इसके जो रेशे होते हैं वो नरम होते हैं। कपास जो होती है वो नरम होती है, इसे नरमा कहा जाता है। और राजस्थान में जो सर्वाधिक होती है कपास, ये एक तो हनुमानगढ़ जिले में, और जो दूसरा एक जिला है उस जिले का नाम है गंगानगर जिला। तो गंगानगर और हनुमानगढ़ में जो कपास होती है उसे क्या कहते हैं? नरमा कपास कहते हैं। विजया और भाग्यम ये क्या है? देखिएगा विजया और भाग्यम दोस्तों ये राजस्थान के दो तेल कुएं हैं जो कहां पर खोजे गए हैं? बोतिया बाड़मेर के पास में खोजे गए तेल के भंडार है, तेल के कुएं हैं। इन तेल के कुएं को एक का नाम है विजया और दूसरे का नाम क्या है? भाग्यम। यहां से कुछ मात्रा में गैस भी मिलती है, गैस की भी प्राप्ति होती है और ये वर्तमान में यहां से तेल का उत्पादन किया जाता है। राजस्थान में सर्वाधिक मुल्तानी मिट्टी कहाँ पाई जाती है? राजस्थान में जो सर्वाधिक मुल्तानी मिट्टी पाई जाती है दोस्तों ये बाड़मेर में पाई जाती है। बाड़मेर में सर्वाधिक पाई जाती है। इस मुल्तानी मिट्टी का जो प्रयोग होता है दोस्तों वो सुंदरता या सौंदर्यता के लिए इस मिट्टी का प्रयोग किया जाता है। सुंदरता और सौंदर्यता के लिए इस मुल्तानी मिट्टी का प्रयोग किया जाता है। जो राजस्थान में सर्वाधिक इसके जो भंडार है वो भंडार कहाँ पर है? बाड़मेर में। बालोतरा जो बाड़मेर में है से आगे लूणी नदी का जल खारेपन होने का प्रमुख कारण क्या है? लूणी नदी जो अजमेर की नाग पहाड़ियों से निकलती है, बालोतरा तक इसका पानी मीठा रहता है और उसके बाद में इसका पानी जो है वो पानी क्या हो जाता है? खारा हो जाता है। इसका जो प्रमुख कारण है वो प्रमुख कारण क्या है? इसका दोस्तों जो प्रमुख कारण है देखिएगा, नंबर एक चूना पत्थर की अधिकता बिल्कुल नहीं है, प्रवाह में लवणीय मिट्टी की अधिकता, इसके अलावा प्रवाह में जिप्सम की अधिकता, चूना पत्थरों की न्यूनता। इसका जो सही आंसर है वो नंबर दो है, यानी लवणीय मिट्टी के कारण, क्योंकि कच्छ के क्षेत्र से उधर जब हवाएं आती है तो हवाएं अपने साथ में जिस जो कण लेकर आती है वो लवणीय कण लेकर आती है, जिसके कारण इस लूणी नदी का जो पानी है वो पानी क्या हो जाता है? खारा हो जाता है।
अगला देखिएगा, सुकड़ी, जवाई, सगई, बांडी, लीलड़ी, जोजड़ी, मीटड़ी, सागी, ये जिस किसकी सहायक नदियां? दोस्तों ये लूणी की सहायक नदियां। याद रखिएगा, जिसके अंत में डी शब्द आता है या जिसके अंत में री शब्द आता है वो किसकी सहायक नदियां? लूणी की। जैसे सुकड़ी, जवाई और एक ई, देखिएगा डी, री और ई, जैसे सुकड़ी, जवाई, सगई, बांडी, लीलड़ी, जोजड़ी, मीटड़ी और सागी। देखिए सागी में ई आ रहा है तो ये किसकी हो जाएगी? लूणी नदी की सहायक नदियां हैं। यानी जिनका उच्चारण अंत में ई आता हो, जैसे जोजड़ी ई आ रहा, लीलड़ी, बांडी, सागी, जवाई, मीठड़ी, सागी, ये सारी की सारी किसकी सहायक नदियां? लूणी की सहायक नदियां हैं। घग्गर नदी कहाँ से निकलती है दोस्तों? देखिएगा राज घग्गर जो नदी है वो दोस्तों शिवालिक की पहाड़ियों पर एक मंदिर बन रखा है, कालिका माता का मंदिर, कालिका माता का मंदिर, शिवालिक की पहाड़ियां। यानी ये जो शिवालिक है दोस्तों, ये शिवालिक हनु हिमाचल प्रदेश में है। किस प्रदेश में? हिमाचल प्रदेश में है। यहां से एक नदी निकलती है जिसका नाम है घग्गर नदी, और राजस्थान में ये दो जिलों में बहती है। एक जिला जिसका नाम है हनु गंगानगर और दूसरा एक जिला जिसका नाम है हनुमानगढ़। और इसके अलावा ये अपना पानी जो है, ये पानी फोर्ट अब्बास तक ले जाती है, फोर्ट अब्बास तक। राजस्थान के दो जिलों में बहती है ये। इसका जो अपवाह क्षेत्र है, ये अपवाह क्षेत्र नाली कहलाता है। इसी के अनेक नाम है। नट नदी भी इसे ही कहते हैं, सरस्वती नदी, द्वेषवती नदी कहा जाता था इसे कभी। और इस नदी का नाम घग्गर नदी इसलिए पड़ा क्योंकि जब बाढ़ आती है तब ये जो नदी है, ये नदी घर घर में अपना पानी ले जाती है, इस कारण इसका नाम घग्गर नदी पड़ा। और बाढ़ आने पर इसका पानी पाकिस्तान में फोर्ट अब्बास तक चली जाती है। तो ये दोस्तों राजस्थान की एक अंतर्राष्ट्रीय नदी है, राजस्थान में भी बहती है और पाकिस्तान में भी बहती है। अंत या आंतरिक अपवाह प्रणाली की ये राजस्थान की सबसे बड़ी नदी भी मानी जाती है। ये एकमात्र राजस्थान की ऐसी नदी है जो अपना जल हिमालय से राजस्थान में लेकर आती है और एकमात्र ऐसी नदी है जो उत्तर से दक्षिण की ओर बहती है, उत्तर से भारत राजस्थान में प्रवेश करती है। जो कहां से निकलती है? शिवालिक की पहाड़ियां, शिमला, हिमाचल प्रदेश से। नेक्स्ट, मध्य अरावली क्षेत्र के अंतर्गत कौन कौन सी पहाड़ियां आती है? देखिएगा, मध्य अरावली पर्वत में जो पहाड़ियां आती है, एक तो शेखावाटी की जो निम्न पहाड़ियां हैं जिसमें मालखेत की पहाड़ियां, कौन सी पहाड़ियां? मालखेत की पहाड़ियां। इसके अलावा जो हर्ष की पहाड़ियां ये आती है। और मारवाड़ में देखिएगा, मारवाड़ में इसके अलावा जो सिवाना है, सिवाना की जो पहाड़ियां हैं, हल्देश्वर जो पहाड़ी है, ये जो पहाड़ियां आती है ये मारवाड़ की है और ये शेखावाटी की निम्न पहाड़ियां हैं, ये मध्य अरावली क्षेत्र में आती है दोस्तों। छप्पन की जो पहाड़ियां हैं, ये छप्पन बैराट की पहाड़ियां उत्तर में, मेवाड़ी पहाड़ियां ये भी नहीं आती, और जो मध्य में आती है वो शेखावाटी की और मारवाड़ की पहाड़ियां आती है। तो दोस्तों ये यदि आपको क्लास पसंद आई है तो आप इसे अधिक से अधिक लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और इसी तरह आप utkarsh परिवार के प्रति आप अपना प्रेम बना कर रखिएगा। नमस्कार दोस्तों।
Click on the subscribe button to subscribe to our channel. Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
Download eUtkarsh app from Google Play Store. eUtkarsh app is one-stop solution for your competitive exam preparation with lots of unique and amazing features like create your own custom test, add YouTube videos in app library, add web reference link. For quick revision, make your own custom flashcards. For each chapter, you can give online test and analyze your performance. So download eUtkarsh app now.